हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है बिटलॉकर एन्क्रिप्शन कैसे इनेबल करते हैं विंडो 11 10 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। बिटलॉकर एन्क्रिप्शन को सेट करने के लिए दो तरीके हैं। चलिए मैं आपको सबसे पहला तरीका बता देता हूँ। पहला तरीका के लिए आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। कंट्रोल पैनल यहाँ से ओपन कर लीजिएगा, या नहीं तो आप सर्च बार में जाकर यहाँ पे आप सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से कहीं से भी क्लिक करके कंट्रोल पैनल ओपन कर लीजिएगा। कंट्रोल पैनल ओपन होने के बाद यदि आपके केस में इस तरह से दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको लाल आइकन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा बिटलॉकर, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे चूज करना पड़ेगा आपको किसके अंदर बिटलॉकर ओपन करना है, यानी किस ड्राइव के अंदर आपको सेटअप करना है, इनेबल करना है। उस ड्राइव के आगे आपको यहाँ पे दिख जाएगा टर्न ऑन करने के लिए, यानी तो आप यहाँ पे क्लिक करके भी टर्न ऑन कर सकते हैं। तो पहला तरीका ये हो गया। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से विंडो आ जाएगा। बाकी इसका प्रोसेस मैं आगे दिखाऊंगा, दूसरे मेथड में करके बताता हूँ। अभी यहाँ पे मैं कैंसिल कर देता हूँ। एक तो तरीका ये हो गया यहाँ से करने के लिए। दूसरा तरीका के लिए मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले इसको क्लोज कर देता हूँ। दूसरा तरीका के लिए आपको क्या करना है, दिस पीसी आपको ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, किस ड्राइव के अंदर आपको बिटलॉकर इनेबल करना है उस ड्राइव के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा टर्न ऑन बिटलॉकर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इसी तरह सेम विंडो आपको ओपन हो जाएगा, जैसे वहां पे ओपन हुआ था वैसे ही यहाँ पे भी ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ये की आपको कहाँ पे सेव करके रखना है, क्योंकि ये सबसे ज्यादा जरूरी होता है। इस की को आप कहीं पे भूल गए तो बहुत दिक्कत हो जाएगा, इसलिए आपको ये की आराम से सेव करके रखना है, उसको बैकअप लेके रखना है। तो आप या तो माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट पे आप सेव करके रख सकते हैं, या नहीं तो सेव टू फाइल करके रख सकते हैं, या नहीं तो आप प्रिंट करके रख सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे चूज कर लीजिएगा ये की आपको कहाँ पे सेव करना है। मैं अपने केस में क्या करता हूँ, यहाँ पे प्रिंट कर लेता हूँ, इसको यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ। इसके बाद इस तरह से आ गया, यहाँ पे मैं प्रिंट दे देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे मैं डेस्कटॉप पे सेव कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं सेव कर लेता हूँ, यहाँ पे सेव कर देता हूँ। सेव करते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे सेव हो चुका है। यदि मैं आपको ओपन करके भी दिखा देता हूँ, इस तरह से मैं ओपन करूंगा तो यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, इस तरह से ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं यही की है जो रिकवरी के लिए काम आता है। तो ये बहुत ही जरूरी होता है, इसको आपको बैकअप लेके रखना पड़ेगा, कहीं पे सेव करके रखना पड़ेगा। तो इसको आप इस तरह से सेव कर लीजिएगा। चलिए अभी हम इसको क्लोज कर देते हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाएगा। यदि आप जिस ड्राइव को सेलेक्ट किए हैं उसी ड्राइव के अंदर आपको यूज करना है, यानी तो पूरा ड्राइव को आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिख जाएगा। मैं अपने केस में उसी ड्राइव को सेलेक्ट कर रहा हूँ, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट किया हूँ। यदि आपको सभी ड्राइव को इनक्रिप्शन करना है तो आप सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं अपने केस में केवल सी ड्राइव को कर रहा हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे पहला सेलेक्ट किया हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिख जाएगा।
एक तो न्यू इंक्रिप्शन करने के लिए, दूसरा यहाँ पे आपको ये वाला ऑप्शन दिख जाएगा। तो मैं अपने केस में न्यू इंक्रिप्शन कर रहा हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे पहला सेलेक्ट कर रहा हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे रीस्टार्ट now पे क्लिक कर देना है। रीस्टार्ट now पे क्लिक करते हैं, ये रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं ये इंक्रिप्शन इनेबल हो गया होगा। अब यदि आप इसको देखना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे इंक्रिप्शन का आइकन आ गया, यहाँ पे ये इनेबल है। तो इस तरह से इंक्रिप्शन आप इनेबल कर सकते हैं, सेटअप कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.